नमस्कार दोस्तों क्या आपने कभी एक्फूट के बारे में जाना है क्या आपने कभी अंड़ाफल का स्वार्च चकाए दोस्तों अगर नहीं है तो आज हम इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे आज हम बात करेंगे एक्फूट फार्मी के बारे में जिसे हिंदी में अंड़ाफल के नाम से भी जाना जाता है और पूरे विश में कैनस्टेल फूट के नाम से विश्विक्यात है इसका साइंटिफिक नेम है पथारिया कैपेचियाना और यह सब फूर्टा फैमली से आज़त के वेस्टन घाट्स में भी देखने को मिलता है और रिजेंस में साउथीस रिजेंस में भी आप इससे देख सकते हैं एक्फूट को अंड़ा फल के नाम से क्यों जाना जाता है दोस्तों तो मैं आप सभी को बता देना चाहता हूं इस प्रकार अंडे के अंदर पि उस प्रकार का जो स्वाध है वो इन फलों में देखने को नहीं मिलता है दोस्तों और यहीं से डिफ्रेवरेंशेट करता है अन्य फलों से इन पेड़ों का जो हट है तकरिबां 20 से 30 फिक का हाइट जाता है दोस्तों इसके जो कैनोपी होती है काफ यह काफ यहादा खुब में इसका जो टेक्शर होता है वो बॉइल डेक के यह जासे होता है जो काफियदा स्मूध और लाइट हाड़र टेक्शर होता है ठीक उसी प्रकार का टेक्शर आपको इन फलों के अंदर भी देखने को मिलता है किसी-किसी फल में आपको एक सीट मिलने के आशंका बढ़ी रह जाता है और मनुश्य प्रायथी के लिए एक रामबान का काम भी करता है दोस्तों आपको एवरेज जो इसका प्रोड़क्शन है एक जाड से वो तीन सो पचा से चार सो तक होता है जैसे जैसे साल बढ़ते जाता है जैसे इन प्रेडों की उमर होती है वैसे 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 सालों में अगर आपने इस प्रकार के फार्मिंग के उपर अगर आपने फोकस किया है तो डेफिनेटली आप एक अच्छा सोर्स अफ इंकम आप जनलिट कर सकते हैं एक फ्रूट की फार्मिंग से दोस्तों हिंदुस्तान की सरजमीन पे ईश्वर के द्वारा दिया हुआ य जल भरावनी जल रिसाव वाली मिट्टी होनी चाहिए यह हर प्रकार के क्लाइमेट को अपने आप में ढाल लेता है और यही इसको खास बनाता है दोस्तों जिन इलाकों में दलदली वाले जो शेत्र होते जहां पर बर्वारी ज्यादा होती है वहां पर इस प्रकार के रिक सेल्सियस होना चाहिए और प्येच वैल्यू 4.5-7.5 तक का होना चाहिए अगर इससे थोड़ा कम भी होता है या इससे थोड़ा ज्यादा भी होता है तो भी आप इसकी प्लैंटेशन आराम से कर सकते हैं दोस्तों इन फलों में कुदरती तोर पे आउशदियों का समावई शोने के नाते यह मनुश्य प्रयाती के लिए एक राम बांड का काम करता है जो आपके शरीर को अंदर से भी और बाहर से भी एक सुरक्षा प्रधान करता है इन फलों में भरपूर मातरा में बीटा के रोटी नाम क इताट उपायाते जो आपके आखों की रॉष्णी को तेज करते हैं और अधिक दूर तक देखने की शम्ता को भी बढ़ाता है यह आपके ब्लड में ऑक्सिजिन लेवल को बढ़ाता है बुद्धी की शम्ता को भी बढ़ाता है शरीर की उर्जा को नियंतरित करता है इसका यूस मिना की सेवन करने से ठकान अधिक राज्रीक किया जा सकता है आपके वडर को ऐनरेटिक बना के रखता है यह आपके को प्रकारी को रिमूव करते हैं और अच्छे को नेंद्रिल करता है इन फ़लों में फाइबर कंटेट की मात्रा आधिक होने की नाते यह आपके डाइशन सिस्टम को भी बर्करा रखता है पेट से समझेद रोंग को रिमूव करता है पाचन तंत्र को तेज करता है और एक प्रकार का यह DP controller भी है, यह आपके immune system को बढ़ाता है, और इसमें ascorbic acid पाये आता है, पौदे कहां से लिए, तो मैं आप सभी को बता देने चाहते हूं, पौदे आप हमसे भी collect कर सकते हैं, दोस्तों, आप चाहे तो seedling वाले पौदे लगा सकते हैं, या grafting या budding वाले पौदे भी लगा सकत हैं, जो आपको कम time पे एक अच्छा काज़ा source of income generate करके देता है, इससे आपको quantity and quality wise आपको product भी मिल जाता है, यह जो पौदे होते हैं, यह तीन साल के अंदर ही तेयार हो जाते हैं, और आप इसकी हर्वेस्टिक 34 साल में ले सकते हैं, अभी तक भारत में commercial तोर पे इसकी farming न लगा सकते हैं, दोस्तों, यानि कि लाइन से लाइन का जो distance है वो 20 और पौदे से पौदे का जो distance है वो 20 अगर आप इस तरी के सगर distance maintain करके अगर आप लगाते हैं अपनी लैंड पे तो आपको high quality और quantity wise आपको product मिल जाता है, दोस्तों, अगर आप इस high density form में अगर आप आप सभी को बता देने चाहते हूं, एक एकड़ की जमीन पे आप 100 पौदी भी लगा सकते हैं और 150-160 पौदी भी आप लगा सकते हैं, तो मैंने screenshot दे दिया दोस्तों, तो आप उसे आराम से पौस करके देख सकते हैं, दोस्तों, अगर आप अपने घर के आंगन में इस प्र करके फलो का लूफ्स उठाना चाहते हैं दोस्तों, तो आप अपने आउट्डोर प्रैंट्स के तहट या खेतों में, खेतों के मेड़ो पर या इंटर कॉपिंग के तहट या ओर्नमेंटल प्रैंट के तहट भी आप इसकी प्रैंटेशन कर सकते हैं, और आप मुझसे भी पौदे कलेट कर सकते हैं, तो मैंने अपना कॉंटेक्ट डीटेल स्क्रीन पर दे दिया है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर भी दे दिया है, तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, खुश रहें, आबाद रहें, यही दूआ करता हूं दिल से, जैह जै भरत